हेलो नमस्कार स्वागत करता हूँ आप सभी का स्यूटी कॉंसेट के सौल लाइन लर्निंग प्रेटफर्म पर आई होप आप सुब बहुत अच्छे होंगे तो बीते दिनों कई सारे बच्चे सवाल पूछ रहते हैं कि सर हॉस्टल एलॉटमेंट कैसे होता है बीच्चू में तारीक तक था वह समाप्त हो गया है तेरे तक साथ फी पेइमेंट का था अब जल्दी आपका बीच्चू की ओर से फर्स राउंड का अलॉटमेंट वह शुरू कर दिया जाएगा तो कई सारे बच्चे जिनका मार्क्स थोड़े अच्छे आएं वह सारे लोग परिसान है कि हमको मिलेगा नहीं मिलेगा अगर आपके नमर बहुत कम आ रहे हैं तो नो डब आकश्ट आपको यहां पर मैं जूती दसली नहीं दूँँगा ऴेले दो कर M अच्छे से रह सकते हो ठीक है तो एके करके हम लोग चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथी साथ मेल आइकन प्रेस करके रखना और जो भी बच्चे की त्यारी हमारे यहां से होती है आप जो है हमारा अप्लिकेशन डाउनलूड कर सकते हो या फिर वेबसाइट पर जा सकते हो सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हो अगर कोई दिक्कत आए तो सब्सक्राइब कर सकते हो चले करके देखते हैं कि होस्टल जो है आपको कैसे यहां पर मिलता है पूरी प्रक्रियाद बताएंगे आपको एक-एक चीज़ें यहां पर हम आपको बताने वाले अभी देखो क्या है यहां पर कि सीटी का एक्जाम आपका हो गया है ठीक है अब की ओर से होनी थी वो लगभग लगभग समाप्त हो गए अब यह किया करेंगा म्य हो सकता है बहुत बच्चों का गभरा नहीं है सदौ 젊श में और आ फिर से सुरूगा उसमें पि कए लोगनों फूर्ट राऊंड यहां आते रहते यहां पर वह स्पोट राउंड जिसको हम लोकते वो भी यहां पर शुरू किया जाएगा उसमें भी कही सारे बच्चों का एडमिशन होता है तो सीट अलॉट्मेंट अभी शुरू होगा अभी कहां तक प्रोग्रेस हुआ है अभी जो है आप यहां तक पहुंच चुके हो आपका कांसलिंग उनी थी वह गयी 1965 का प्रहस होगा सब्सक्स customer और यहां पर सिख्यान को सबस्थ mos करना वहता है अगर अगर कोई दोक्युमेंट में कोई अगर गड़वड़ी पाइग गई तो को कोई करेंगे आपको और कोई समस्य होई तो वहला वह इमेल के थे तो फिक है आपको बताया जाएगा देन आपको सही करना होगा करकबागों डॉक्मेंट में अगर कोई गड़बढ हो गया तो रुदस होगे फिर आपका मौनलों अनुको हो तो हम सब कुछ बता देंगे इसके लिए नहीं घबराना ठीक है तो अभी एक जनरल पगिर्या बता रहें तो फीपेमेंट आप करोगे फीपेमेंट के बाद आपका एक तरह से प्रोईजनल एडमिशन हो जाता है लेकिन इस टाइम पर आपको और विजिलेंट रहना परता है बहुत ध्यान पूलवरा का सारी चीजे जो है वह देखनी होती है वेबसाइट पर आपको अपने पोर्टल को ओपन कर करके सुबह साम देखना होता है क्योंकि अभी देखो जोगरफी आपको हुआ है आपका प्रोईजनल एडमिशन हो गया लेकिन उसमें जो है उसके है तो फिर आपको डिसीजन लेना होता है कि हमको बिकॉम में जाना या फिर बीए में ही रहना है तो वहां पर भी आपको एकसेट रिजेट का मिलता है तो वह सारी चीजे होती है जब यह होंगी तो हम आपको अच्छे से बताएंगे अब इतना समझों प्रीपैमेंट कर द दोलड़ भी डी डिया घृत्व जायगी तो अब कुछ सब्सक्राइब बं जाओंगे इसके बाइब कुछ क्लास से स्टाइएगा ठीक है और अफ्क क्या होता है कि यहाँ पर एक जो है जिनको जिनको होस्टल की रिक्वार्मेंट थी वह आपसे पहले पूछ लिया जाएगा फिजिकल वेरिपिकेशन में क्यों आपको चाहिए यह कर दोगे चाहिए लगबाव सभी लोग करी देते हैं ठीक है तो आपको यहाँ पर होस्टल के कि यहाँ पर एंस्टमैंट देखोंगे लगबाव 10-15% बच्चों को और किसी में बीस परसेंट वी najwięks बच्चों को सभी घ। पर जिनको जिनको मिलेगा उनका जो है एक जारी होगा पूरा एक जो है आपने आप देखोगे वहाँ पर दीन आपिस में जा करके तो हाँ पर होस्टल का सीट लगा दिया जाएगा भाई कि यह इनका रोल नमर यह तो यह सब कुछ आपको एड़ीशन के बाद और एड़ीशन के बाद कितने टाइम लगेगा तो वह 15-20 दिन एक महीना भी आपको लग सकता है ठीक है एक महीना के आसपास टाइम तो रहता ही है तो अभी आप क्लास करोगे तो एक महीना लग बग आपको बाहर ही रहना होगा तो बाहर रहोगे ठीक है बाहर रहने के बाद फिर एक महीने बाद आपको होस्टल का लिस्ट आपको निकल जाएगा अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-असपास हैं दोनों मिला करके तो वहां पर आपको यहां पर होस्टल मिल जाता है तो लिस्ट में अगर आपक प्रकरिया होती है कुछ आपको डॉक्मेंट्स देने होते हैं प्रक्राइब करना उसका अलग से वो सब कुछ हो जाएगा देण को होस्टल पर मिलाएगा तो यह ओपर ओल प्रक्रिया हम is Chinese sweet एंदर आगर आ रहा है तो आपको ऑस्टल Nहीं मिलेगा ध्यान देना कि दूर दूर से उच्छा रहे उनको जदा प्रइयरोटी स तो प्रास्थ एप आपका घर भी ओगा कहीं नहीं पर रह रहे हो तो आपको जादा दिक्त नहीं होगा है So dhas km2 के अंदर आप और इस रेडियस मैं अगर आप आतो आपका घर है 10 km के बीच में इधर ठीक है इसमें पर आपका घर तो आपको तो hostel नहीं मिल पाएगा वके चाहे आप जितना भी नमब्र ले कर क्याय। चाहे आप साढ़े 400 का इस बार बन रहा हैं साढ़े 400 में से बीट है मैं अगर देखें सब्सक्राइगे तो है पर हष्ट्पिन की आफिकड़ मिलना बहुत मुस्क्टिन हो गर 10 क्लेमेटर से ज्यादा दूरी पर है ठीक है डिस्टेस ऐगर आपका 101 क्लेमेटर 200 Luis 400 क्लेमेटर 15 क्लेमेटर भी दब है तब भी मिलेगा 10 चब् scheme सकता है तो आपको फंको पर होस्टल मिल सकता है इसा जबाइन सिर्फ दूरी के हिसाब को आपको लिए ही मिलता है आपको जो अपने कोर्स में अच्छे मार्क्स भी गेन करने होंगे वह भी देखेंगे अभी ठीक है एटी-ट्वेंटी का रूल तो यह मालों कोई बच्चा जो है तो उसको मिलने के चांसेश बढ़ जाते हैं ठीक है ऐसा नहीं कि पक्का आपको मिली जाएगा अपको जैनल का टेग्री में ही एलोट होगा आपको ना तो मतलब जैनल तो जैनल ली है फिर उडाले सो बीसे इनके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है जैनल तो जैनल यहां पर अपने अलग जैगा उसमें ठीक है कम नूमर पर भी आपको यहां पर और मिलाज आता है तो के लिए रिजर्वेशन है इनके लिए रिजर्वेशन नहीं है अब आजाते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल के बारे में जो कि आपका 8020 का रूल ठीक है 8020 का रूल ओके अब इसको ना हम एक उधार से आपको समझाने की कोशिस करते हैं सब पोच करो दो बच्चे है ठीक है एक है मालो सुरेश ठीक है सुरेश है यह मालो ठीक है सुरेश है एक है महस एक है सुरेश तो दो बच्चे हाँ पर हो गया अब एक बच्चे का घर जो है मालो की तमिल लाडू में है कहां पर है एक बच्चे का घर तमिल लाडू में है दूसरे बच्चे का घर जो है वह मालों की भीहार में थीके भीहार में है क्यांता मिला confiscation महेश का घर जो है वह वहार टो जाईसी बात है तो मतलब 1200 ग्रमेटर दूर हो गया लेकिन भीहार में होगा तो 500 किलमेटर ज्यादा ज्यादा थीक कह से हैं 304 qui यह तो इसका दूरी जो है कम है लेकिन इसका दूरी जो है वह जादा है अम माल लो कि दोनों ने जो है दोनों ने क्योंकि आ समगत करें लेकर ने मार्क गें किया है 450 में से कितना 300 नमबर तीन सो और मतलब क्या होगा कि में इसने भी 300 नंबर ही यहां पर लाया दोनों ने समान नंबर लेकर दोनों का नंबर जो है समान लेकिन इसका घर तो बहुत दूर है 2000-3000 किलोमेटर दूर और इसका घर मतलब पास में ही हमाल लो तो क्या होगा कि यह जो 300 है न ये है दोनों का मार्क समान है लेकिन एक चीज डिफरेंट है वो क्या है डिस्टेंस डिफरिंट है यह आपर तमिल नाडु मेरा तह यह नहीं रहता है यह पास में है और यह बहुत दूर तो एक और चीज शमझा데 थीगा एक और चीज जैसे कि देखो यह करते क्या है कि जब होस्टल एलॉट्मेंट करते हैं तो यह रूल लगाते हैं एटी-ट्विंटी का तो 80% वेटेज देते हैं किसको आपके माक्स को ठीक है और 20% वेटेज देते हैं आपके डिस्टिंस को तो यहां पर होगा क्या कि जैसे दे लेंगे अब होगा क्या कि एक बरावर कितना हो गया एक बरावर असी बटे कितना हो गया 450 अब होगा क्या देखो यहां पर जिस इन दोनों ने कितना लाया 300-300 तो यह 300 को यह convert कर देंगे है 80 में ठीड है अशी के को रइंग इतना होगा इसमें अशी इंटू कितना आएगा थाईगा थी इंटी कना कितना हो जाएगा चाना फचाव यहना जेगा यह कर लें BCE,, ocasना कि आंगा забrně 2425 करता हूं 2445 तो तीरपन दसमलो 33 नमबर आपके या फिर 3 three है तो तीरपन ही होगा ठीक है मालओ यह कितना किंटने मिले है तो 80 में से कितने तो 20 डिस्टेंस खार इए और 80 क्या है मेंनी स्कोर कितने हैं यह होता हैने में रूल सबसे में से कितना या MP3 और उसी तरीके से क्योंकि इसका बहुत दूर है और tamilandu से जादा दूर कहां से आ ऊंठोगे अंडमान हो सकता है ठीक है λक्षडीप हो सकता है लेकिन मालने सबसे ज्यादा दूर कॉन सा है तो सबसे ज्यादा दूर है तो बीस में से 20 इसको तो मिलना ही चाहिए मान लेते हैं कि सको 20 मैं से कितना मिल गया 20 नंबर यहां पर मिल गया तो दोनों यह जुद ज्याएगा और टोटल जुट कर चुरांगा 100 और 100 में से इसको कितना मिल जाएं गे श्वार्म हो जाए गा तो यह आपका तो तिहाथना उगा है क्या होगा तो 100 में से आपको मिल गया हाँ पर तिहाथनरंक्स ठीक है 100 में से तिहातनरं 5000 औरización 20 मिला कर कितना हो गया बहुत यह पर इस बच्छे का सब्सक्राइब महेश का जो की रहने वाला है विहार से जो सब्सक्री रहने वाला है विहार से तो इसको 32 में से कितने मिल जाएंगे 300 मैं से इसको है वो सब्सक्राइब तो तीनसो इसका भी है तो इसको भी मिलेगा लेकिन क्योंकि इसका डिस्टेंस मतलब ज्यादा नहीं है पास में ही रहने वाला है तो इसको 20 तो नहीं मिलेगा 20 तो एक दम नहीं मिलेगा ठीक है तो 20 नहीं मिलेगा तो कितना मिल सकता है तो लगवगा मान सकते हैं जैसे 2000 का मालो 2000 किलोमेटर है तो उसका मालो 20 मिला है तो इसका तो मतलब 500 ही है तो इसको 10-12 ऐसे मिलेगा ठीक है 10-12 ऐसे मार्क्स इसको मिलेंगे तो 20 में से कितना मिल सकता तो यह जाता है यहां पर थोड़ा सा ड़िफरेंस आ जाता है आपका जो है पर आप नंबर तो सेमें लेकर लेकिन जब अलोट होगा तो तमिल्नादू往stil को ज्यादा प्रिफरेंस यहां पर मिलेगा इट मेंस कि जिनका ज्यादा दूरी है समान मांक्स है फिर भी मतलब सेम मांक्स है सीटी में फिर भी उसको ज्यादा प्रिवर्टी मिल जाएगी जिनका घर जो है वो ज्यादा दूर है तो इनका 73 नमर आ गया तो इनका लग लग ल तो हंस्तेर मिलना मुश्किल हो सकता है तहीस से जाता है अंतर हो ज्यादा दूर है तो चैल ऑन सी यूपी सोता एक बिहार सोता तो दुनों को लगवर समानी मांक्स मिलते उतना फरक नहीं आता लेकिन यह तमिलनाडू से है बहुत दूर है इसलिए ज्यादा अंतर आ रहा है ठीक है पांच तीन आठ नंबर का अंतर आ गया तो हर्टर मिलने के लिए एक एक नंबर बहुत बह इतना आएगा ठीक है जैसे हमने करके बताया और ट्वेंटी तो डिस्टेंस है हलांकि डिस्टेंस का कुछ पता नहीं है कि कितने नम मतलब मैक्सिमम कितना मांते है दोहजार किलोमेटर को 20 देते हैं यह तो यह हमने बता दिया आपको तो दोनों यह मैटर करता है ठीक है हल रूल नहीं है वैसे यह मतलब प्रॉपल रूल रूल नहीं है रूल तो यह तीन ही था बढ़ यह देखो रैंक अगर आप मालो किसी कोर्स में मतलब मालो सौ बच्चों का डिविसन होता है अगर आप में टॉप 20 में या फिर टॉप 15 में हो आपको आपको पका मिल जाएगा लेकिन 15% सीट के आसपास रहते किसी में 10 भी होते किसी में 15 तो मान के चलो 10 से 20% ठीक है अगर आप राउन फिगर लोगे 15 तो यहां पर होते हैं जिसमें हम रहते थे एंडी होस्टल में तो बीए सोसल साइंस में लगभग 120 बच्चों को यहां पर मिला था ठीक है तो 120 सीट के आसपास है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं आपर यह एक्जामपल बताया था आपको यह कल्कुलेट करने बताया था कि स्क होसटल में आपका हुआ है उससद्रों में जाओ गें आपको मिलेंगे वहां को बताओ तो बताएं आपको कौन-कौन से लगें हला की जब सिंबनेट यह ड़कुमेंत आपको लेकर के जाना होगा होगा प्र जप्र यानि कि यह मांगा जाता है तो काड़ और निवास-परम तो फी अगर देखोगे तो फस्ट बार जब आपको अलॉट्मेंट होगा क्योंकि यहां पर कुछ कॉसन फी 2000-2500 के आसपास कॉसन फी लिया जाता है इसलिए फस्ट बार जब आप जमा करोगे पैसे तो आपको पैसे ज्यादा जमा करने होंगे फांटी सो के आसपास ठीक है 3,000-2500 आपको जनरली जो बी ए बीसे के कोर्से बी कॉम के कोर्से सोते वहां पर तो वहां पर आपको फस्ट से मिस्टर कह रहे हैं मतलब आपको फस्टल जब लॉट होगा उस टाइम पर थोड़ा ज्यादा पैसे करने होगे लेकिन जब आप को आउट हो जाओ यहां से युजी कंप्लीट कर लोगे तो आपके पैसे आपको वापस लॉटा दिये जाएंगे कॉसन फी ठीक है कॉसन फी लॉटाइंगे सारी पैसे मत सुझणा है सारे पैसे लॉटा दिन तो रूम का अगर देखो गे तो पर समस्टर यहां पर लगबग उसमें ले रहो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हो जाता ठीक है काफी ज़्यादा 16,000 के असपास तो यहाँ पर जो है 1800 और जो भी मतलब कोर्स ले नॉर्मल कोर्स जो है यह सब कोर्स में यहाँ पर समस्टर फी लगेगा अगें मेस चार्ज आपको अलक्सी देना होगा तो मेस अगर आप डेली खाते हो सायद अभी 55 रुपए चलना जब मैं था तो 50 रुपए था सायद अभी सायद यह 55 रुपए हो गया कुछी स्पेशल डाइट होते हैं जैसे किसी दिन चिकन ब बनता है बात बाकि यह 55 रुपए चलेगा तो सुबह साम आप खाते हो तो हलांकि नास्ता भी बनता है तो नास्ता खाते हो तो नास्ता के लिए अलग आपको पे करना होगा लेकिन जो प्रपर डाइट होता है जो मील हम लेते हैं दोपार का और रात का तो 55 प्लस 55 पास आपका चला जाएगा ठीक है यह अपका हो गया दिन फैसलिटीज की बात करें तो फेसलिट में आरो का मतलब टैंक लगा होता है पानी नहीं सब कुछ रहेगा घर्मी में ठंडा पानी मिलेगा आपको और ठंडी में गरम पानी भी आपको वहां पर मिलता है नहाने के जो घड़ अधय होते हैं बिछाने के लिए और नहीं होता ठीक है और पंके लिए अब यागे होते हैं अब यह मत कहने सर आच आर असी वाला रूम मिलेगा पंके रहेंगे ठीक है और आपको बाहर जो है कुछ ग्राउंड में जाते च्ट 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 इसमें बैडमींटन क लोग तो cricket भी खेल लिया करते थे हलां कि cricket नहीं खेल पाऊगे cricket के लिए आपको बाहर जाना होगा ग्राउन है बहुत सारे ठीक है उसमें आप खेल सकते हो लेकिन हम लोग तो वह गली cricket मिल जाएगा 24 घंटे बिजली भी मिलेगी क्लाइट वाइट कटता नहीं क्योंकि हाँ पर हर होस्टल में अपना जो है सोलर पैनल होता है तो लाइट कटने का कोई दिक्षत है नहीं तो यह सारी आपको मिल गया और यह सब हमने बता दिया और लास्टम बात रही कि भाई जिन तो वह जा सकते हैं पर सड़ी 85% 85% बच्चे कहां जाएंगे तो वह जा सकते हैं जाईर सी बात है ज्यादा तर बच्चे जो है वह छित्तुपूर में रहते हैं ठीक है छित्तुपूर एक लोकेशन है बिए चुके जस्ट बगल में और बहुत पास में पढ़ता है अगर आ जाए बच्चे जो है छित्तुपूर में ही रहते हैं और यहां पर अगर हम रूम की बात करेंगे तो रूम आपको लगभग पचीस सो मतलब 2000 में भी मिल जाता है हम जब रहते थे तो उस टाइम पर 2200 में हमको रूम मिल गया था ठीक है तो 2000-2500 में आपको यहां पर रूम मिल जाएगा एक रूम मिल जाएगा हाला कि उसमें जो है आटेस्ट बाफ रूम वो सम नहीं रहेगा आपको जो जो है आ Manuel बात्रूम मिलेंगे तो你有 2500 में ऐसी आप लिवगं 1500 आपको खाने में जाएंगा क्योंकि आतों अराम से खाना भी नहीं मतलब तो तीर अजार रुपय में आप बाहर भी रह सकते हो हलाकि यहां पर आपको फ्री वाइभाइब नहीं मिलेगा यहां पर थोड़ा से आपको उत्री शुब नहीं मिलेंगी बटापका खर्च उतना ही लगभग लगेगा तो चाहे आप होस्टल में रहो ठीक है होस्टल में हल लगभग आपका सेम पड़ेगा क्योंकि मैं बाहर भी रहा हूं ठीक है मैं अंदर भी रहा हूं तो खर्च मेरा लगभग सेम आता था लेकिन वही है कि आपको कुछ एक्स्ट्रा सुविधाय मिल जाती है ओके लेकिन जो होस्टल में मिलती है वह सारी सुबिधाय उठाने क ढो जो कि आपको होस्टल में मिलती है ठीक है और साती साथ अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे खाना नहीं बनाना है तो आप भारहत्व सो रुपए क्यों कि देखो होस्टल का चार्ज यहां पर भी तो 1-800 लगी रहा है ना होस्टल का जो पर समस्टर है पर सेमिस्टर अठाइब आपको लग लग जाएगा पर मंथ लग जाएगा ठीक है तो 6,000 के असपास 12,62 ठीक है 7,000 के असपास आपको लगेंगे तो रूम का रेंट आपका बस बढ़ जाएगा अगर आप खाना चाहते हो तो आप बाहर रह करके आपको बढ़ जाएगा तो इतना चिंता नहीं करना कि आपको बाहर रह रहे हो ता फिर क्या होगा अचा चित्यपूर के अलावा आप सीर गेट भी जा सकते हो वहाँ पर आपको सिंगल रूप रूम 15 सो में भी आपको सीर गेट पर मिल जाएगा 307 अब लंका पहर के लंका पर किराया बहुत जादा है है अब है कराण यहां पर हैंपर आपको बहुत अच्छा लाग क्यागा प्राइगा तो यहां पर आपको 3000 मिलना बहुत मुस्किल हो जाता ठीक है इधर मिलेगा लेकिन बहुत खोजना पड़ेगा तो मैं तो कहूंगा कि अगर आप बाहर रहे तो चित्युपूर जाओ ठीक है कम खर्चे में अराम से रह सकते हो ठीक है ज्यादा दिक्कत नहीं आएगे लेकिन पैसे हैं और भी सकते हो सवत Zuschauer D Joyce authorities है आप बाहर में होस्टल भी ले सकते हो बार भण आपका सथ-छे अजार च्जार रुपए के बारे में फी के बारे में मतलब हमने अपनी और से लगभग लगभग सारी चीजे हां पर बता दी है I hope कि आपको सारी बाते समझ में आ गए होंगी लास्ट में आप चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा साथी साथ बेल आइकन प्रेस करके रखेगा आगे आने लिए वीडियो जो आपको टाइम पर मिलते रहेंगे मिलते हैं निक सेशन में धन्यबाद कुछ रहे मास रहे